आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं mobily pay me अपना अकाउंट कैसे बनाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ आप इस चैनल को इसी तरह सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन के बेल आइकन पे इसी तरह क्लिक करके ऑल पे भी इसी तरह क्लिक कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप प्ले स्टोर या गैलरी या स्टोर को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद सर्च में आप लिखेंगे mobily pay. Mobily pay लिखने के बाद सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आप इस mobily pay एप्लीकेशन को इसी तरह डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद वही यूजिंग the app पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद मोबाइल नंबर में आप अपना मोबाइल नंबर इंटर कर देंगे। मोबाइल नंबर आपके पास किसी भी कंपनी का हो, नो प्रॉब्लम। मोबाइल नंबर आपको वही इंटर करना है जो आपके इकामे पर रजिस्टर होगा। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद नीचे सबमिट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आईडी नंबर में आप अपना इकामा नंबर इंटर कर देंगे। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ में आपके इकामे पर जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी सेम डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ से इसी तरह सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक कोड आएगा, उस कोड को इसी तरह इंटर कर देंगे। कोड इंटर करने के बाद नीचे वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद नीचे दाहिने तरफ इस प्लस के आइकन पे क्लिक कर देंगे इसी तरह। इसके बाद यूज़र नेम नेशनल आईडी में आप अपना इकामा नंबर इंटर कर देंगे। इसके बाद पासवर्ड में आप अपने अबशर अकाउंट का पासवर्ड इंटर कर देंगे। इसके बाद नीचे लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपके अबशर अकाउंट में जो भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस नंबर पर एक कोड आएगा, उस कोड को इसी तरह इंटर कर देंगे। कोड इंटर करने के बाद नीचे कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद इंटर ईमेल में आप अपनी ईमेल आईडी इंटर कर देंगे। अगर आपको अपनी ईमेल आईडी नहीं पता है तो आपके मोबाइल के प्ले स्टोर में आपको आपकी ईमेल आईडी मिल जाएगी। इसके बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद बिल्डिंग नंबर में आप जिस बिल्डिंग में रहते हैं उस बिल्डिंग का नंबर आप इंटर कर देंगे। बिल्डिंग नंबर चार नंबर का होता है। हर बिल्डिंग के बाहर में आपको बिल्डिंग का नंबर मिल जाएगा। इसके बाद स्ट्रीट में आप अपने गली का नाम इंटर कर देंगे। अगर आपको अपना स्ट्रीट नेम नहीं पता है, आप जिस गली में रहते हैं उस गली में पहले आखिर में आपको इस तरह का बोर्ड मिल जाएगा। इस बोर्ड पर स्ट्रीट नेम लिखा रहता है, आप देख सकते हैं। और आपके नेशनल एड्रेस में भी स्ट्रीट नेम मिल जाएगा।
इसके बाद सिटी में आप सऊदी में किस सिटी में रहते हैं, जैसे जिद्दा, मक्का, मदीना, ताइफ, यम्बो, दम्माम, रियाद, आप किस सिटी में रहते हैं उस सिटी को आप यहाँ से इसी तरह सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ऊपर आप देख सकते हैं सेट पासकोड है। अब आपको अपने mobily pay account का एक पासकोड बनाना होगा सिक्स डिजिट का, यानी छः हिस्सों का, यानी छः अंक का। आप अपने mobily pay अकाउंट का जिस नंबर का भी पासकोड बनाना चाहते हैं वो नंबर यहाँ पर इंटर कर देंगे, सिक्स डिजिट का, यानी छः हिस्सों का, यानी छः अंक का। इसके बाद जिस नंबर का पासकोड आप ऊपर इंटर किए सेम वही नंबर का पासकोड कन्फर्म पासकोड के नीचे भी इंटर कर देंगे। इसके बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद नीचे प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद इनकम रेंज में आपकी सैलरी कितना उतना यहाँ से इसी तरह सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा भी सेलेक्ट कर लेंगे नो प्रॉब्लम। इसके बाद सोर्स ऑफ इनकम में आप यहाँ से इसी तरह सैलरी को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद एम्प्लॉयमेंट टाइप में आप यहाँ से प्राइवेट को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद प्रोफेशन में आप यहाँ से एम्प्लॉई को सेलेक्ट कर लेंगे। mobily pay का अकाउंट ओपन हो गया है। इसके बाद आप mobily pay एप्लीकेशन में लॉगिन कैसे करेंगे, आप simply back to login page पे क्लिक कर देंगे इसी तरह। इसके बाद मोबाइल नंबर में जिस मोबाइल नंबर से अपना mobily pay अकाउंट बनाए थे उस मोबाइल नंबर को मोबाइल नंबर में इंटर कर देंगे। इसके बाद नीचे सबमिट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद इंटर पासकोड में mobily pay का अपना अकाउंट बनाते वक्त जिस नंबर का भी अपना पासकोड आप बनाए थे उस पासकोड को पासकोड में इंटर कर देंगे। इसके बाद नीचे साइन इन पे क्लिक कर देंगे। आप देख सकते हैं लॉगिन हो गया। इसी तरह आप लॉगिन कर सकते हैं mobily pay एप्लीकेशन में और mobily pay के अपने अकाउंट में पैसा कैसे ऐड करें और mobily pay के अपने अकाउंट में इंटरनेशनल बैंक अकाउंट की बेनिफिशरी कैसे ऐड करें और mobily pay के अपने अकाउंट से इंटरनेशनल बैंक अकाउंट में पैसा कैसे ट्रांसफ़र करें और mobily pay का डिजिटल एटीएम कार्ड अप्लाई कैसे करें। इन सब सारे वीडियो की लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। इसी तरह आप आसानी से mobily pay में अपना अकाउंट बना सकते हैं।